नमस्कार दोस्तों, आज देवउठनी एकादशी है और इस दिन भगवान विष्णु अपनी चार माह की योग निद्रा से जाग जाएंगे। जी हां, और इसके साथ ही सारे शुभ कामों की शुरुआत हो जाएगी जो पिछले चार माह से रुके हुए थे। तो चलिए बताते हैं 19 के बाद कौन से shubh muhurat आ रहे हैं।
kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा यानी गुरमीत बेदी का नमस्कार। आज 15 नवंबर को सुबह छह बजकर उनतालीस मिनट पर चतुर्मास का समापन हो गया है। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि देवउठनी एकादशी पर पाताल लोक में निद्रा ले रहे भगवान विष्णु जी अपनी चार माह की नींद पूरी करके जाग जाते हैं और फिर से सृष्टि का संचालन उनके हाथ में आ जाता है। हिंदू धर्म के अनुसार जब भगवान विष्णु पाताल लोक में निद्रा में चले जाते हैं तब चतुर्मास प्रारंभ हो जाता है और जब देवउठनी एकादशी आती है तो चतुर्मास समाप्त हो जाता है। इस तरह आज 15 नवंबर को चतुर्मास समाप्त हो गया है और अब शादी विवाह जैसे मांगलिक कार्य भी शुरू हो जाएंगे, शहनाइयां बजने लगेंगी। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि इस साल 20 जुलाई को देवशयनी एकादशी के साथ चतुर्मास प्रारंभ हुआ था और 15 नवंबर को देवउठानी एकादशी के सुबह समापन के साथ ही चतुर्मास समाप्त हो गया। ऐसी पौराणिक मान्यता है कि माता लक्ष्मी के कहने पर भगवान विष्णु ने हर साल चार महीने वर्षा ऋतु में शयन करने का निर्णय लिया था, जिसे चतुर्मास के नाम से जाना जाता है। इस दौरान मुंडन, विवाह, जनेऊ संस्कार जैसे शुभ कार्य हिंदू धर्म में वर्जित रहते हैं। लेकिन आज 15 नवंबर को चतुर्मास समाप्त हो गया है तो मांगलिक कार्यों पर लगी रोक भी खत्म हो गई है। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि 15 नवंबर को देवोत्थान एकादशी के दिन श्री हरि के विग्रह स्वरूप शालिग्राम जी और तुलसी के विवाह का आयोजन होता है, जिसे तुलसी विवाह के नाम से भी जाना जाता है। ये दिन विवाह के लिए बेहद शुभ माना जाता है, इसलिए इस दिन से ही मांगलिक कार्यों का सिलसिला भी शुरू हो जाता है। अब पांच महीने खूब शहनाइयां बजेंगी, आपको भी शादी के निमंत्रण मिलेंगे। कैटरिंग से लेकर बैंड बाजा वालों को भी फुर्सत नहीं मिलेगी। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि नवंबर महीने में विवाह के आठ shubh muhurat हैं, जबकि दिसंबर महीने में विवाह के सात shubh muhurat हैं। मैं दर्शकों को यह भी बताना चाहूंगा कि विवाह का shubh muhurat निकालते समय हमें तिथि, वार, नक्षत्र, योग, करण, नवग्रहों की स्थिति, मलमास, अधिक मास, शुक्र और गुरु अस्त, अशुभ योग, भद्रा, शुभ योग तथा राहु काल आदि का ख्याल रखना पड़ता है और इसके बाद ही मांगलिक कार्यों का shubh muhurat निकाला जाता है। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि नवंबर महीने में आज 15 नवंबर, 16 नवंबर, 20 नवंबर, 21 नवंबर, 26 नवंबर, 27 नवंबर, 29 नवंबर और 30 नवंबर को शादियों के shubh muhurat रहेंगे, जबकि दिसंबर महीने में पहली दिसंबर को, दो दिसंबर को, पांच दिसंबर को, सात दिसंबर को, ग्यारह दिसंबर को, बारह दिसंबर को और तेरह दिसंबर को विवाह तथा अन्य मांगलिक कार्यों के shubh muhurat बनेंगे। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मैं गुरमीत बेदी।